Hello my dear friends, once again welcome to your own YouTube channel. तो आज हम लोग जिसके बारे में बात करने वाले हैं वो है cytomegalovirus, ठीक है। तो मैं आपको पहले बता देती हूँ कि cytomegalovirus जो है ये sexuallytransmitteddisease नहीं है, बट येस ये sexuallytransmitteddisease या sexuallytransmittedinfection हो सकता है, ठीक है, क्योंकि ये सेक्सुअली ट्रांसमिट भी होता है, तो इसलिए इसको हम sexuallytransmitteddisease तो नहीं कह सकते, लेकिन yes it could be sexually transmitted, ठीक है, हो सकता है। तो आइए देखते हैं ये होता क्या है। देखिए sexuallytransmitteddisease में क्या होता है कि अगर अभी मैं रिसेंट की बात करूं तो corona virus में भी जो रिकवर पेशेंट्स हो रहे हैं उनमें भी ये symptoms और ये चीज़ें देखने को मिल रही हैं, ठीक है। तो ऐसा कहा जा रहा है कि अब वो cytomegalovirus से भी infected हैं, ठीक, corona virus से ठीक होने के बाद now they are infected with this this very own virus that is cytomegalovirus. तो अब हम इसको देखेंगे ये क्या होता है। देखिए ये cytomegalovirus CMV जिसको मैंने यहाँ डिनोट किया है, ये एक ऐसे virus से रिलेटेड है जिससे चिकन पॉक्स भी होता है, हर्पिस सिम्प्लेक्स भी जैसी चीज़ें भी होती हैं, ठीक है। तो it is related to that virus, ठीक। अब देखिए, अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये फैलता कैसे है, तो देखिए ये बॉडी फ्लूइड्स से फैलता है। अब body fluids could be anything, आपका ब्लड भी हो सकता है, हो सकता है टीयर्स हो, आँख के आंसू हो, सलाइवा हो, म्यूकस के सिक्रीशंस हो, कोई भी चीज़ से ये फैल सकता है। ब्लड से, यूरिन से, सलाइवा से, breast milk से भी, और आँख के आंसू से जैसे मैंने कहा, और देखिए सेक्सुअली कांटेक्ट से भी ये फैलता है, और organ transplant से भी ये virus के ट्रांसफ़र होने के चांसेस हैं, ठीक है। तो अब organ transplant होता है तो immune system बहुत वीक हो जाता है, तो जब immune system weak होता है फ्रेंड्स तो उसमें बहुत सारी बीमारियों होने के भी चांसेस बढ़ते हैं। तो अब अगर हम कॉम्प्लिकेशंस की बात करते हैं तो देखिए कॉम्प्लिकेशंस की अगर बात करें तो इसमें विजन लॉस हो सकता है। विजन लॉस, आंखों की रोशनी जा सकती है। क्यों? क्योंकि आंखों में एक लेयर होती है रेटिना, जो कि लाइट सेंसिटिविटी हो जाती है इसमें, और इसकी वजह से विजन जो है वो चला जाता है, ठीक है। कोलाइटिस हो सकता है, कोलाइटिस मतलब कोलोन में इन्फ्लेमेशन हो सकता है। ईसोफेजाइटिस मतलब ईसोफेगस में इन्फेक्शन हो सकता है। हेपेटाइटिस लीवर में इन्फेक्शन हो सकता है। इंसेफेलाइटिस यानी कि ब्रेन में इन्फेक्शन हो सकता है, और कहाँ निमोनिया भी हो सकता है। These are the complications of this virus, ठीक है। तो मैं आपको एक बात बता देती हूँ कि फ्रेंड्स हमारा यूट्यूब पे एक और चैनल है टेन डायरेक्शन न्यूज़ के नाम से, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि हम हर बार डिस्क्रिप्शन में उसके लिंक को भी शेयर कर रहे हैं, तो प्लीज़ एक बार उस चैनल को भी विज़िट कीजिए, उसको भी सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। तो अब हम इसको देखेंगे कि ये कितने टाइप्स के होते हैं। देखिए जैसे कि मैंने कहा सेक्सुअल कांटेक्ट से भी हो सकता है और इतनी सारी चीज़ें भाई breast milk से हो सकता है। तो यानी कि माँ से, प्रेग्नेंट लेडी से बच्चे को भी हो सकता है, ठीक है। तो अब आइए देखते हैं उसमें किस किस स्टेज पे हो सकता है। देखिए पहला तो कॉन्जेनाइटल होता है। कॉन्जेनाइटल मतलब बच्चे के बाहर आने से पहले ही उसको बीमारी हो चुकी होती है, ठीक है। तो उसमें क्या होने के चांसेस है, अगर कॉन्जेनाइटल होता है ये तो हियरिंग लॉस हो सकता है, कान के सुनने की क्षमता जा सकती है। और क्या हो सकता है, इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी, मतलब बच्चे का मानसिक संतुलन भी खराब हो सकता है, आंखों में प्रॉब्लम भी हो सकती है, कोऑर्डिनेशन लैक हो सकता है, उसका माइंड कहीं भागेगी, हरकतें कैसी करेगा, मसल्स की वीकनेस भी हो सकती हैं, ठीक है। ये इसके कॉन्जेनाइटल डिफेक्ट्स हैं। अब देखिए कॉन्जेनाइटल डिफेक्ट हुआ तो पेरीनेटल भी हो सकता है। पेरीनेटल मतलब बच्चा जब बाहर आ गया तो उसके बाद, अब बाहर आया तो कैसे होगा, ये breast milk, माँ के ब्रेस्ट के मिल्क से बच्चे को भी ये virus ट्रांसफ़र हो सकता है, ठीक है। या फिर जिस वक्त बच्चा बाहर आ रहा हो उस वक्त ये इन्फेक्शन हो सकता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो अब देखिए हम इसके प्रिवेंशन की बात करेंगे। तो प्रिवेंशन में देखिए जैसे कि क्या होता है कि हाथ को बच्चे को या किसी को भी छूने से पहले कहीं से भी आप आएँ तो अपना हाथ ज़रूर धोएं, साबुन से या ल्यूक वार्म वाटर से धोएं, हाथ ज़रूर धोना है। फिर उसके बाद अवॉइड फ्लूइड कांटेक्ट, आँख के आंसू पोंछ रहे हैं तो भी हाथ धोइए। ऐसा नहीं कि आपने अपने नोज़ के म्यूकस को टच किया और फिर आपने आँख टच कर लिया या फिर आपने कहीं और किसी और को टच कर दिया, ऐसा नहीं। जितनी बार भी आप इधर उधर छुएं उतनी बार आप जो है हाथों को धोएं, ठीक है। फिर उसके बाद शेयरिंग फूड, एक दूसरे से आप खाना शेयर कर रहे हैं या पानी शेयर कर रहे हैं तो भाई ये तो इतनी इतनी सारी सी चीज़ें हैं, कहीं से भी फैल सकता है। तो खाना पानी बिल्कुल नहीं शेयर करना है, सोच समझ के शेयर करना है। वैसे भी इन्फेक्शन का दौर बहुत तेज़ी से चल रहा है। फिर उसके बाद डिस्पोजेबल आइटम केयर्स, जो सर्जिकल डिस्पोज इधर उधर फैले हैं या जो लोग खाना खा के इधर उधर फेंकते हैं, पानी पी के डिस्पोजेबल जो ग्लास फेंकते हैं, सर्जिकल आइटम्स फेंकते हैं, ये सब जो इधर उधर फैले हैं इनसे भी सतर्कता रखनी है, इनसे दूरी बना के रखनी है। कोई चीज़ अगर कांटेक्ट में आती है तो तुरंत हाथ धोना है। और क्या करना है, क्लीन टॉयज़, जो बच्चे खिलौना खेल रहे हैं, जै वो बच्चों के यूरिन में टच हो रहा है या कैसे भी टच हो रहा है तो उसको रेगुलर बेसिस पे वॉश करना है। और क्या करना है, प्रैक्टिस सेफ सेक्स। मैंने कहा ना कि ये एक सेक्सुअली ट्रांसमिट भी हो सकता है, तो सेफ सेक्स प्रैक्टिस करना है, मीन्स कॉन्डम का यूज़ करना है। नेक्स्ट, अब ट्रीटमेंट, भाई virus है तो virus का ट्रीटमेंट की अगर बात करें तो एंटीवायरल ड्रग है हमारे पास, चार ड्रग्स हैं जिसको देनी है, दे दी जाती है इस इन virus से infected होने पे पेशेंट को। That is antiviral drug है हमारे पास ganciclovir, जो इंट्रावेनस रूट से चलाई जाती है। फिर उसके बाद है हमारे पास valganciclovir, जो कि नॉन सीवियर कंडीशंस में पेशेंट को दी जाती है। फिर we have Foscarnet and then cidofovir. ये हमारे पास एंटीवायरल चार ड्रग्स हैं जो cytomegalovirus से infected पेशेंट को दी जाती हैं। तो अब देखिए फ्रेंड्स, ये virus जो है मैंने आपको बता दिया ये कैसे होता है, कैसे नहीं होता है। अगर आपका वीडियो से रिलेटेड कोई सजेशन है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, और अगर कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं मुझे। आपके सजेशंस मैं हमेशा इनकॉर्पोरेट करती हूँ। और अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और अपने फ्रेंड्स से शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। Thank you very much.